Hi guys welcome to be banker स्वागत है आपका आज की क्लास में, आज के वीडियो में। मैं हूँ Preeti mam और आज मैं लेकर के आ गई हूँ आपके लिए एक और नई ज़बरदस्ती वीडियो। सो, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये बिल्कुल नींव है आपके Spoken English के लिए, आपके अंग्रेज़ी बोलने के की ये एक नींव है, ठीक है। आज मैं लेकर के आ गई हूँ एक ऐसे शब्दों का कलेक्शन, एक ऐसे वर्ड्स का कलेक्शन जिसके बिना आप अंग्रेज़ी बोल ही नहीं सकते। जी हाँ, इन शब्दों के बिना आप अंग्रेज़ी बोल नहीं सकते। अब आप भी सोच रहे होंगे, अरे आखिर ऐसे कौन से शब्द हैं जिनके बिना हम लोग अंग्रेज़ी नहीं बोल सकते। तो इसके लिए बने रहिएगा वीडियो के एंड तक। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से समझिएगा, सीखिएगा, ज़रूरत हो तो बार बार देखिएगा, लाइक कर दीजिएगा, मुझे भी अच्छा लगेगा, शेयर कर दीजिएगा, सबको ज़रूरत पड़ेगी इस तरीके की वीडियो की। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज की वीडियो। उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप कर सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब। चैनल सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आप हमारी कोई भी लेटेस्ट अपलोड मिस ना करें। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए। हमारी कोर्सेज के बारे में जानने के लिए आप कर सकते हैं हमें follow Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, TikTok, hello, सारी की सारी सोशल मीडिया साइट्स पर। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहला शब्द है है। सबसे पहला शब्द है है। जी हाँ, इसका मतलब होता है है। तो सबसे पहला शब्द है इज, जिसका मतलब होता है है। रूल क्या होता है इसका? ये यूज होगा ही, she, it names के साथ। कैसे? He is, she is, it is और नेम के जगह पे कोई भी नाम। जैसे मैं, मेरा नाम प्रीति है तो नेम इज, मतलब प्रीति इज। क्लियर है? चलिए यूज देखते हैं। ही इज अ डॉक्टर, वह एक डॉक्टर है। ही इज अ डॉक्टर, वह एक डॉक्टर है। ही इज रीडिंग, वह पढ़ रहा है। ही इज रीडिंग, वह पढ़ रहा है। एम, अगला वर्ड है एम। एम का मतलब होता है हूं। एम का क्या मतलब होता है? हूं। I am a teacher, मैं एक टीचर हूं। I am a teacher, मैं एक टीचर हूं। I am studying, मैं पढ़ रहा हूं। I am studying, मैं पढ़ रहा हूं। क्लियर है? एम का मतलब हूं, इस्तेमाल भी आपने देख लिया। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है आर। आर का मतलब होता है हैं। आर का मतलब होता है हैं। इसका इस्तेमाल देख लेते हैं। इसका इस्तेमाल होता है वी के साथ, दे के साथ और यू के साथ। We are, they are, you are, ऐसे इस्तेमाल होता है। क्लियर है? वी आर टीचर्स, हम लोग टीचर हैं। वी आर टीचर्स, हम लोग टीचर हैं। वी आर स्टडिंग, हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं। वी आर स्टडिंग, हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है वॉज और वर। ये दोनों ही मैंने साथ में लिखे हैं। आगे इन दोनों के इस्तेमाल बताऊंगी अलग-अलग एग्जाम्पल्स के साथ। दोनों का मतलब होता है था, थे, थी। जी हाँ, दोनों का मतलब होता है था, थे, थी। दोनों का मतलब सेम होता है, था, थे, थी। कैसे इस्तेमाल करेंगे? क्यों दोनों का मतलब सेम होते हुए दोनों वर्ड्स अलग-अलग हैं, यानी कि वॉज और वर अलग-अलग क्यों हैं? चलिए देखेंगे।
वॉज का मतलब जैसा कि मैंने बताया होता है था, थे, थी। किसके किसके साथ इस्तेमाल होगा रूल जान लीजिए। आई, ही, she, it और नेम्स के साथ इस्तेमाल होगा। I was, he was, she was, it was, ऐसे इस्तेमाल होगा। क्लियर है? चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। I was a writer, मैं एक लेखक था। I was a writer, मैं एक लेखक था। I was writing, मैं लिख रहा था। I was writing, मैं लिख रहा था। वर, वर का इस्तेमाल थे और थी किसके साथ होगा? यू के साथ, वी के साथ और दे के साथ। वर का इस्तेमाल इन्हीं तीनों के साथ होगा। I, you were, we were and they were. Clear है? चलिए एग्जाम्पल। We were playing, हम खेल रहे थे। We were playing, हम लोग खेल रहे थे। We were businessman, हम व्यापारी थे। We were businessman, हम व्यापारी थे। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है will. Will का मतलब होता है गा, गे, गी। विल का क्या मतलब होता है? गा, गे, गी। रूल चलिए देख लेते हैं क्या होता है। ये इस्तेमाल होगा I, he, she, it, name, you, we और दे, इन सब के साथ इस्तेमाल होगा। कैसे? I will, he will, you will, we will, they will, she will, इस तरीके से इस्तेमाल होगा। चलिए एग्जाम्पल देख लेते हैं। He will study, वह पढ़ाई करेगा। He will study, वह पढ़ाई करेगा। He will be studying, वह पढ़ाई कर रहा होगा। He will be studying, वह पढ़ाई कर रहा होगा। He will have studied, वह पढ़ चुका होगा। He will have studied, वह पढ़ चुका होगा। तीनों ही फॉर्मेट में मैंने आपको इसका इस्तेमाल दिखाया। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है कैन. कैन का मतलब क्या होता है? सकता है, सकती है, सकता हूं या सकते हैं। ठीक है। मे का मतलब भी क्या होता है? सकता है, सकती है, सकता हूं या सकते हैं। लेकिन दोनों का इस्तेमाल फिर क्यों अलग-अलग होता है, चलिए इस वीडियो में बताऊंगी। रूल देख लीजिए। इस्तेमाल हो जाएगा ये I, you, we, they, he, she, it name के साथ। I can, I may, you may, we can, we may, they can, they may, इस तरीके से इस्तेमाल होगा। क्लियर है? चलिए एग्जाम्पल्स देखते हैं और क्यों ये अलग होता है ये देखते हैं। कैन का मतलब क्या है मैंने बताया, सकता है, सकती है, सकते हैं, सकता हूँ। क्लियर? Can क्या दिखाता है? कैन आपकी एबिलिटी दिखाता है। क्या दिखाता है can? Can आपकी एबिलिटी दिखाता है। Clear? We can do this, हम लोग यह कर सकते हैं। कैन आपकी क्षमता दिखाता है, एबिलिटी दिखाता है। We can do this, हम लोग यह कर सकते हैं।
अब देखिए मे मे का मतलब भी होता है सकता है, सकती है, सकते हैं, सकता हूँ। लेकिन फर्क यहाँ पे है कि मे का मतलब परमिशन या रिक्वेस्ट होता है। क्लियर? मे का मतलब परमिशन या रिक्वेस्ट होता है। मे आई हेल्प यू, क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ, आप पूछ रहे हैं। मे आई कम इन, आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि मैं अंदर आ सकता हूँ, मे आई कम इन। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है कुड। कुड का मतलब होता है सका, सकी, सके और सकता था, सकते थे, सकती थी। लेकिन कुड जो है वो कैन का पास्ट होता है। तो कैन क्या दिखाता है? अबिलिटी। कुड भी क्या दिखाएगा? अबिलिटी। क्यों? क्योंकि कैन का ये पास्ट होता है। कैसे इस्तेमाल होगा? I could, you could, we could, they could, it could, he could, she could, इस तरीके से इस्तेमाल होगा। क्लियर? चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। I could not do it, मैं यह नहीं कर सका। I could not do it, मैं यह नहीं कर सका। क्लियर है? अगला है कैन बी। कैन बी कैसे होता है? कैन बी का मतलब होता है जा सकता है, जा सकती है या जा सकते हैं। इस्तेमाल किसके साथ होगा? I can be, you can be, we can be, they can be, इस तरीके से इन सब के साथ इस्तेमाल होगा can be. He can be cheated, उसे धोखा दिया जा सकता है। देखा आपने, जा सकता है का इस्तेमाल आया। ही कैन बी चीटेड, उसे धोखा दिया जा सकता है। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है हैज और हैव। दोनों, दोनों का मतलब होता है पास है। दोनों मेन वर्ब की तरह भी इस्तेमाल होता है और Helping verb की तरह भी इस्तेमाल होता है। दोनों ही इस्तेमाल बताऊंगी। पहले देखते हैं। हैव मतलब पास है। I have, you have, we have, they have. I have a book, मेरे पास एक बुक है। I have a book, मेरे पास एक बुक है या किताब है बेसिकली। हैज, हैज का मतलब भी पास होता है, लेकिन हैज इस्तेमाल होगा ही, she, it और नेम्स के साथ। He has, she has, it has, he has a car, उसके पास एक कार है। ही हैज अ कार, उसके पास एक कार है। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। हैव, हैव का मतलब अब हम लोग Helping verb की तरह से पढ़ेंगे। कैसे? आई के साथ, यू के साथ, वी के साथ, दे के साथ इस्तेमाल होगा। यू हैव स्टडीड, देखिए यहाँ पे हैव जो है वो Helping verb के जैसा इस्तेमाल हो रहा है। आप पढ़ाई कर चुके हैं, यहाँ पे हैव Helping verb के जैसा इस्तेमाल हुआ। क्लियर है? यू हैव स्टडीड, आप पढ़ाई कर चुके हैं।
I you we दे के साथ अगेन से एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। You will have studied, आप पढ़ाई कर चुके होंगे। यहाँ पे भी हैव क्या हुआ? Helping verb के जैसा इस्तेमाल हुआ। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अब हम लोग हैज का इस्तेमाल देखेंगे Helping verb के साथ। अगेन से इसका इस्तेमाल सेम रहेगा, he has, she has, it has and any name has. Clear? He has studied, उसने पढ़ाई कर ली है। He has studied, उसने पढ़ाई कर ली है। यहाँ पे भी हैज जो है वो Helping verb के जैसा इस्तेमाल हो रहा है। अब है had, H A D had, इसका मतलब होता है पास था, पास था। ये कैसे इस्तेमाल हो रहा है अभी? मेन वर्ब के जैसा इस्तेमाल हो रहा है। चलिए इसका इस्तेमाल देखते हैं। हैड का मतलब क्या बताया? पास था। I had, you had, she had, it had, they had a car, उनके पास एक कार था। They had a car, उनके पास एक कार था। यहाँ पे कैसे इस्तेमाल हुआ? मेन वर्ब के जैसा इस्तेमाल हुआ। क्लियर? अब Helping verb के जैसा इस्तेमाल करके दिखाती हूँ। He had studied, वह पढ़ाई कर चुका था। He had studied, वो पढ़ाई कर चुका था। यहाँ पे कैसे इस्तेमाल हुआ? Helping verb के जैसा इस्तेमाल हुआ। क्लियर है? तो अब हमें याद हो गया कि ये तीनों ही जो है मेन वर्ब और Helping verb दोनों के जैसा इस्तेमाल होते हैं। एग्जाम्पल्स भी हमने अच्छे से पढ़ लिए। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है अबाउट टू। अबाउट टू मतलब वाला हूँ, वाले हैं या वाली हूँ। कैसे इस्तेमाल होगा? Rule I about to, you about to, we about to, they about to, ये इन सब के साथ अबाउट टू इस्तेमाल हो सकता है। एग्जाम्पल देखिए, I am about to eat, मैं खाने वाला हूँ। I am about to eat, मैं खाने वाला हूँ। I was about to eat, मैं खाने वाला था। अबाउट टू का मतलब वाला था, वाले थे, वाली थी, ऐसे भी इस्तेमाल होगा अबाउट टू। क्लियर? अगेन से I, you, we, they, he, she, it names सबके साथ इस्तेमाल होगा। I was about to eat, मैं खाने वाला था। अगला है have to. Have to का मतलब क्या होता है? ना है, नी है, ने है। जिस भी सेंटेंस में आपको ऐसा दिखे वहां पे have to होगा। आई, you, we, दे के साथ इस्तेमाल होगा। I have to eat, मुझे खाना है। देखा आपने, ना है का इस्तेमाल आ गया। आई, we, you, दे के साथ इस्तेमाल होगा। I have to eat, मुझे खाना है। अगला है हैज टू, ना है, नी है, ने है। फर्क क्या है? ये ही she it names के साथ इस्तेमाल होगा। क्लियर? किसके साथ इस्तेमाल होगा? ही, she, it names के साथ इस्तेमाल होगा। He has to go, उसे जाना है। He has to go, उसे जाना है। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है हैड टू, यानी कि ना था। किसके साथ इस्तेमाल होगा? I, you, we, they, he, she, it names, इन सब के साथ इस्तेमाल होगा। Clear? He had to go, उसे जाना था। He had to go, उसे जाना था।
ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है B, B E B, B का मतलब होता है हो, बी का मतलब होता है हो। चलिए इस्तेमाल देखते हैं। It can be anyone, कोई भी हो सकता है। It can be anyone, कोई भी हो सकता है। बीइंग, अगला है बीइंग, इसको क्या पढ़ते हैं? Being, B E I N G, being मतलब क्या होता है? हो रहा है या किया जा रहा है। ऑब्वियसली किया जा रहा है तभी तो हो रहा है, तो इसका मतलब होता है हो रहा है या किया जा रहा है। इस्तेमाल देखिए, It's being tough for me, या मेरे लिए कठिन हो रहा है या कठिन होता जा रहा है। It's being tough for me, या मेरे लिए कठिन होता जा रहा है। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं आगे। बीन, अगला है बीन, इसको क्या पढ़ते हैं? बीन, ठीक है, आ रहा हूं या आ रही हूं, इसका इस्तेमाल ऐसे होता है, आ रहा हूं या आ रही हूं। सेंटेंस में बताऊंगी ज्यादा क्लियर होगा। चलिए एग्जाम्पल देखिए। I have been working, मैं काम करता आ रहा हूं या मैं काम करती आ रही हूं। देखा कैसे बीन का इस्तेमाल हुआ, आ रहा हूं, आ रही हूं के लिए। I have been working, मैं काम करता आ रहा हूं, मैं काम करती आ रही हूं। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। शुड, शुड का मतलब होता है चाहिए, शुड का मतलब होता है चाहिए। You should go, तुम्हें जाना चाहिए। You should study, तुम्हें पढ़ना चाहिए। You should play, तुम्हें खेलना चाहिए। तो शुड का इस्तेमाल ऐसे होता है। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है वुड। वुड का मतलब होता है गा गे गी। वुड का क्या मतलब होता है? गा गे गी। He would be playing, वह खेल रहा होगा। He would be playing, वह खेल रहा होगा। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है माइट। माइट का मतलब होता है शायद हो सकता है। माइट आप कहाँ पे इस्तेमाल करेंगे? जहां पे आपको लगता है कि शायद हो सकता है, आपको ये लगता होगा, है ना। चलिए इस्तेमाल देख लेते हैं कैसे। He might go, वह शायद जा सकता है। He might go, वो शायद जा सकता है। आप श्योर नहीं हो उस चीज़ के लिए, आपको लगता है, आपको शायद लगता है कि वो जा सकता है। तो जहाँ पे भी ऐसी वाली फीलिंग होंगी कि वहाँ पे माइट का हम लोग आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला है मस्ट, यानी कि अवश्य चाहिए। जो आपको ऐसा लगता है, जो अवश्य चाहिए, मतलब ऐसा होना चाहिए, ऐसा करना चाहिए, ऐसा देना चाहिए, ऐसा बोलना चाहिए, अवश्य चाहिए, जहाँ पे आपको लगता है, आप वहाँ पे मस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे? You must go, तुम्हें अवश्य जाना चाहिए। मतलब आप एकदम अश्योर्ड हैं, आप अपने तरफ से आप अश्योर्ड हैं कि तुमको एकदम एकदम अवश्य जाना चाहिए। You must go, you must play, you must be at home, आपको घर पर ही रहना चाहिए। You must play, तुम्हें खेलना, अब तुम्हें अवश्य खेलना चाहिए। You must go, तुम्हें अवश्य जाना चाहिए। क्लियर है?
चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है डू. डू का इस्तेमाल हमेशा आई, वी, यू, दे इन सब के साथ होगा। Clear? I do, we do, you do, they do. ठीक है, कैसे देखिए, क्या डैश हूं या है, ऐसा जब भी आपको सेंटेंस बनाना हो वहां पे इस्तेमाल करेंगे डू। चलिए इस्तेमाल देखते हैं। डू आई गो, क्या मैं जाता हूं। डू आई गो, क्या मैं जाता हूं। क्लियर? अगला है डज। इस्तेमाल ही, शी, इट नेम्स के साथ होगा और मतलब हो जाएगा क्या डैश है, यानी कि बीच में कुछ फिल हो जाएगा, क्या डैश है। डज ही स्टडी, क्या वह पढ़ाई करता है। डज ही स्टडी, क्या वह पढ़ाई करता है। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है डिड। डिड होगा क्या था, थे, थी, तीनों के साथ इस्तेमाल होगा। क्या के बाद बीच में फिल अप था, थे, थी, तीनों के साथ इस्तेमाल हो जाएगा। क्लियर? चलिए एग्जाम्पल से ज़्यादा बेटर समझ में आएगा। डिड यू गो, क्या आप गए थे। डिड यू गो, क्या आप गए थे। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है गोइंग टू, यानी कि करने जा रहा हूं या वाला हूं, इन दोनों के जगह पे गोइंग टू इस्तेमाल होगा। करने जा रहा हूं या वाला हूं। I am going to play, मैं खेलने जा रहा हूं। I am going to play, मैं खेलने जा रहा हूं। I am going to cook, मैं खाना पकाने जा रही हूं। क्लियर? ऐसे जगह पे गोइंग टू का इस्तेमाल होगा, गोइंग टू का इस्तेमाल होगा। क्लियर? अगला है ऑट टू। इसका मतलब भी चाहिए होता है, लेकिन फर्क यहाँ पे क्या है? फर्क है कि ऑट टू हमेशा आपकी जिम्मेदारी दिखाता है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखाता है किसी चीज के प्रति। ठीक है, एग्जाम्पल देख लीजिए। You ought to respect women, आपको महिलाओं का सम्मान करना चाहिए, ये आपकी जिम्मेदारी बनती है। आपको पर्यावरण को साफ रखना चाहिए, ये आपकी जिम्मेदारी बनती है। तो इन दोनों ही जगहों पे क्या यूज इस्तेमाल हो जाएगा? ऑट टू इस्तेमाल होगा, यानी कि जिम्मेदारी या दायित्व या रिस्पॉन्सिबिलिटी जहाँ पे होती है वहां पे हम लोग ऑट टू का इस्तेमाल आराम से कर सकते हैं। क्लियर है? तो ये थे वो सारे के सारे शब्द जिसके बिना आप अंग्रेजी नहीं बोल सकते हैं। जी हाँ, तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, मुझे कमेंट करके बताइए ज़्यादा से ज़्यादा कि मैम वीडियो बहुत अच्छी लगी, ऐसी और वीडियोस आपको चाहिए, इनके इस्तेमाल के ऊपर और वीडियोस चाहिए या नहीं चाहिए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। क्लियर है? तो चलिए आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे प्रीमियम Spoken English Course के तहत। इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पे कर सकते हैं, जहां पे आपको मिलती हैं करीब करीब ढाई महीने की classes, 60 plus lectures, e books, notes and what not. आपको बहुत सारी चीज़ें मिलती है, आपकी अंग्रेजी बहुत अच्छी हो जाती है। इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पे कर सकते हैं।
साथ ही साथ हमारे पास है basic English ग्रामर कोर्स, जो आपकी इंग्लिश ग्रामर की बेसिक्स को बहुत अच्छा, बहुत तगड़ा कर देता है, जिससे आप किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सक्षम हो जाते हैं। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। साथ ही साथ बच्चों को ग्रामर सिखाना बच्चों का खेल नहीं, लेकिन अब इस कोर्स के साथ बच्चों को ग्रामर सिखाना बहुत आसान है। इस कोर्स में बच्चों को खेल खेल में ग्रामर इतने अच्छे से सिखा दिया जाता है ताकि उन्हें आगे जा करके कभी भी दिक्कत ना हो। इन इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। और ये है most favourite English grammar and writing for school, जिसकी सीट्स बहुत कम अवेलेबल रहती हैं। ये एडमिशन ओपन होते के साथ बुक हो जाती हैं। इसमें आपको इंग्लिश ग्रामर और साथ ही साथ राइटिंग, जी हाँ राइटिंग यानी कि notice writing, essay writing, application writing, जो भी आपके क्लास में आता हो वो सारी चीज़ें में आपको इसमें लिखा लिखना सिखाया जाता है कि वो सारी चीज़ें, नोटिस राइटिंग, एप्लीकेशन राइटिंग, ये सारी चीज़ें कैसे आखिर लिखते हैं। और इंग्लिश ग्रामर आपके क्लास के रिगार्डिंग जितनी भी ज़रूरत होती है वो तो आपको कराई ही जाती है, उससे ज़्यादा कराई जाती है ताकि आपको हर साल इस सब चीज़ों की ज़रूरत ना पड़े। क्लियर है? इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। और अगर आप सीरियस एस्पिरेंट हैं किसी भी एंट्रेंस एग्जाम जिसके बाद आपको या तो नौकरी मिल जाती है या किसी बड़े अच्छे से कॉलेज में एडमिशन मिल जाता है, और उस एग्जाम में इंग्लिश पूछा जाता है, इंग्लिश ग्रामर पूछा जाता है या इंग्लिश पूछा जाता है, ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। इसमें आपको इंग्लिश ग्रामर क्या, आपकी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन क्या, वोकेबलरी क्या, सारी चीज़ें कराई जाती हैं। इसमें आपको पूरा का पूरा सिलेबस कराया जाता है। इंग्लिश के मार्क्स आप खुद अपनी आंखों से इंप्रूव होता हुआ देखेंगे इस कोर्स को करने के बाद। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। इंक्वायरी करते वक्त ध्यान रखें कि कोर्स का नाम लिख करके ज़रूर भेजें ताकि हमारे एग्जीक्यूटिव्स आप तक सही कोर्स की सही जानकारी आप तक पहुंचा पाएँ। ठीक है, इंक्वायरी करने के बाद कुछ देर प्रतीक्षा करें, 24 से 48 घंटों के अंदर आपको रिवर्ट आता है, यानी कि आपको वापस से हमारी तरफ से रिप्लाई आता है, क्योंकि बहुत सारे रिक्वेस्ट हो, कई बार ये जल्दी भी हो जाता है, आपने किया तुरंत आपको मिल गया, दैट्स फाइन। ठीक है, कई बार होता है कि थोड़ी देर हो जाती है, तो देरी के लिए पहले से माफ़ी। आपने मैसेज किया है, रिप्लाई आपको आएगा, इसके लिए आप निश्चिंत रहें। ठीक है, so yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned.